श्री बालाजी पशु dairy farm Mandi Adampur district Hisar Haryana की तरफ से सभी पशुपालक साथियों को राम राम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं आपका अपना सुनील कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Balaji dairy Adampur. आज अपने dairy farm से वीडियो लेके आ रहे हैं जी, Balaji dairy Adampur. Dairy farm पे साफ सफाई के लिए मक्खियों से पशुओं को बचाने के लिए आज पूरी dairy farm में फिनाइल का छिड़काव किया गया है जी। ये हमारा लगभग रूटीन वर्क है। साफ सफाई का हमारी dairy farm पे खास कर ख्याल रखा जाता है, क्योंकि बीमारियां बढ़ने का सबसे मेन कारण है गंदगी। dairy farm पे साफ सफाई देखिए बहुत ज़्यादा है, कहीं भी कोई प्रकार का कचरा या कीचड़ आपको दिखाई नहीं देगा। बिल्कुल साफ सुथरी भैंसें नहलाई धुलाई हुई, फर्श डेली के डेली सुबह फिनाइल से धोए जाते हैं ताकि लगभग जब फर्श पे ज़्यादा गंदगी रहेगी तो थनैला रोग आने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है या बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो पशु के बीमारी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। लगभग dairy farm पे सफाई रहेगी तो बीमारियों से अपने पशुओं को बचाया जा सकता है। साथ में कुछ क्लिप बिक्री वाली भैंसों की भी ऐड की गई है। ये झोटी अपने पास बिक्री के लिए है। इस झोटी को खींच से खाली कर दिया गया है। नाड़ुआ बच्चा भी आप देख पा रहे हैं। खाली होती झोटी का भी जोश देखिए बहुत बढ़िया। इससे आगे ये एक और झोटी बच्चा देने दी हुई है। इसके अंदर अभी ग्यारह बारह किलो दूध तैयार है। ये अपने घर पे तैयार किए हुए पशु है जी। ये बुल अपने घर पे तैयार किया हुआ है। सितारा का बेटा है। सितारा झोटी जो बड़ी झोटी अपने पास थी जो अभी सेल कर दी गई है, ये उसका बेटा है जी, घर पे तैयार किया हुआ है। बहुत बढ़िया कटड़ा देखिए, दो दांत हो गया अभी, दो दांत में फुल हाइट लेंथ है जी। ये झोटी है जी संध्या की माँ, चार बार बच्चा दे दिया इसने, अभी ड्राई चल रही है ये, आगे पांचवी बार बच्चा देगी। चारों ही कटड़ी दी है और चारों ही बच्चे उनतीस के दिए हैं जी। ये इसकी चौथी बेटी है, सोना की छोटी बहन।
यह भी कटिया बहुत अच्छी है, लगभग चार पाँच महीने की क्या हो चुकी है, आगे पहली बार बच्चा देगी। इस आगे ये गिर नस्ल की गाय अपने घर पे ही तैयार की हुई है बच्चिया, ये भी लगभग चार महीने की गाभिन हो चुकी है, ये भी पहली बार बच्चा देगी। बहुत बढ़िया बच्चिया है जी, देखिए थनों की भी बहुत अच्छी है। तो सबसे बड़ी बात आज की वीडियो बनाने का पर्पज़ यही था कि dairy farm पे साफ़ सफाई का खास कर ख्याल रखें। और जो पशुपालक साथी जिनको ये वीडियो पसंद आई है वो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। साथ में लगे बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि इन फ्यूचर जो भी वीडियो डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। ये देखिए, ये भी जोटी बहुत अच्छी है, बहुत बड़े साइज़ की जोटी है जी, लखो रानी। और ये भी जोटी एक महीने में अपने घर की जोटी बच्चा दे देगी। ये सब अपने घर पे तैयार किए हुए पशु है। पशुओं की संख्या थोड़ी सीमित कर दी है, बहुत ज़्यादा पशु नहीं रखते अभी। तो वीडियो में लास्ट तक रहने के लिए धन्यवाद।